गुड इवनिंग स्टूडेंट्स मैं dr Ranjan Saxena. आपको लीनियर अलजेब्रा में आज नया टॉपिक आधार एवं विमा यानी Basis एंड Dimension वो शुरू करवाऊँगा। अब तक हमने vector space, vector sub space, L I और एल डी वेक्टर्स और लीनियर स्पान ये चीज़ें सीख ली हैं। अब इसके आगे हम इन्हीं की मदद से Basis और Dimension सीखेंगे। Basis का मतलब है सदिश समष्टि का आधार। मान लीजिए वी एफ कोई सदिश समष्टि यानी वेक्टर स्पेस है और एस उसका एक सबसेट है, तो इस सबसेट एस को वेक्टर स्पेस वी का आधार कह सकते हैं हम यदि एस एल आई हो और एस वी का जनक भी हो, यानी एस के वेक्टर्स जो हैं वो लीनियरली इंडिपेंडेंट हो और एस वी का जनक हो का मतलब है कि वी के जो वेक्टर्स हैं वो एस के वेक्टर्स के एल सी के रूप में व्यक्त हो सकें। उस अवस्था में हम एस को वी का आधार कहेंगे। अब इसमें कुछ टिप्पणियाँ हैं जो कि आपको गौर करना पड़ेगा। पहली है कि जो ज़ीरो वेक्टर होता है वो किसी भी आधार का एलिमेंट नहीं हो सकता, क्योंकि जैसे ही ज़ीरो वेक्टर आधार में आएगा तो वो आधार एल आई नहीं रहेगा, एल डी हो जाएगा वो। तो एल डी अगर होगा तो वो आधार बन ही नहीं सकता है सबसेट, क्योंकि सबसेट का आधार होने के लिए एल आई होना ज़रूरी है। दूसरी टिप्पणी है कि किसी भी वेक्टर स्पेस के कई आधार हो सकते हैं, यानी एक ही सबसेट एस उसका आधार बने ज़रूरी नहीं है, उसके और भी सबसेट्स जो हैं वो आधार बन सकते हैं। शर्त यही है कि वो सबसेट्स एल आई हों और वो वी को जनरेट करते हों, वी के जनक हों। अब कुछ एग्जाम्पल्स दिए इन्होंने, जैसे पहला है परिमित आधार। तो यूनिट वेक्टर्स का जो सेट होता है वो हमेशा आधार बनाता है, क्योंकि हम जानते हैं यूनिट वेक-, यूनिट वेक्टर्स का जो सेट है वो एल आई होता है और वो जनरेट भी करता है। पिछले चैप्टर में हमने एग्जांपल्स में भी देखा और यहाँ भी आपको एग्जांपल में ये बता रहे हैं, क्योंकि आप ये जैसा एग्जांपल लिया है इन्होंने पहला, इसमें एन टपल्स हैं A one A two to A N. तो किसी भी वी के वेक्टर ए को आप इन A one A two A, A N के एल सी के रूप में E one E two sorry E one E two E three E N के एल सी के रूप में लिख सकते हैं। इनको आप क्रमशः A one A two A three up to A N से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको एल सी मिल जाएगा।
तो आप ये याद रखिएगा, किसी भी वेक्टर स्पेस के यूनिट वेक्टर्स का जो सेट होता है वो उसका आधार बनता है और वो आधार परिमित आधार होगा। जैसे we to F है, उसका मानक आधार क्या होगा? इसको स्टैंडर्ड Basis भी कहते हैं, मानक आधार one zero zero one. V three का क्या हो जाएगा? वन ज़ीरो ज़ीरो, फिर ज़ीरो वन ज़ीरो और ज़ीरो ज़ीरो वन। और भी कई एग्जाम्पल्स हैं इन्होंने आगे दिए हुए हैं, उनको आप आसानी से समझ सकते हैं। इसके बाद है परिमित विमीय सदिश समष्टि यानी फाइनाइट डायमेंशनल वेक्टर स्पेस। एक वेक्टर परिमित विमीय यानी फाइनाइट डायमेंशनल कहलाती है यदि उसका आधार जो है वो फाइनाइट हो, यानी उसके अंदर एक ऐसा परिमित उपसमुच्चय एस विद्यमान हो वेक्टर स्पेस में जो कि वेक्टर स्पेस को जनरेट करता हो तथा स्वयं भी एल आई हो। तो ऐसी vector spaces finite dimensional vector space कहलाती है। जैसे आप we three are लीजिए, हम जानते हैं कि we three are का जो यूनिट वेक्टर्स वाला जो सेट है E one E two E three, वो उसका एक Basis बनता है। तो हम देखते हैं कि Basis में क्योंकि तीन वेक्टर्स ही हैं, one zero zero, zero one zero और ज़ीरो ज़ीरो वन, तो vector space V three R एक फाइनाइट डायमेंशनल वेक्टर स्पेस कहलाएगी। अब फाइनाइट डायमेंशनल जब होती है वेक्टर स्पेस तो उसमें कुछ प्रॉपर्टीज़, इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टीज़ विद्यमान होती हैं, जिनको यहाँ हम थ्योरम्स के रूप में पढ़ेंगे। पहली थ्योरम है, प्रत्येक परिमित विमीय सदिश समष्टि का एक आधार विद्यमान होता है। यानी अगर कोई भी वेक्टर स्पेस फाइनाइट डायमेंशनल है तो उसका ज़रूर एक ना एक आधार विद्यमान होगा। मान लो वी एफ एक वेक्टर स्पेस है जो कि फाइनाइट डायमेंशनल है, तो परिभाषा कहती है कि वी का एक परिमित उपसमुच्चय एस, जिसमें alpha one, alpha two to alpha n finite लेना है ना, इसलिए एन वेक्टर्स ले लेना है इसमें, वो इस तरह विद्यमान होगा कि वी द्वारा जनरेट होता होगा। अब हम मान लेते हैं कि इन वेक्टर्स में कोई भी ज़ीरो वेक्टर नहीं है, अब यदि एस एल आई है तो वो वी का आधार बन जाएगा, क्योंकि जनरेट तो वो कर ही रहा है ऑलरेडी we को, और अगर साथ में एल आई होगा तो वो वी का आधार बन जाएगा। और अगर एस एल डी है तो हम जानते हैं पिछले चैप्टर में हमने पढ़ा है कि एस में एक ऐसा अवयव अल्फा के विद्यमान होगा जिसमें के टू टू एन के बीच में होगा कि अल्फा के अपने पूर्ववर्ती अवयवों के एल सी के रूप में व्यक्त हो सकेगा। तो अल्फा के अगर अपने पूर्ववर्ती सदिशों के एल, एल सी के रूप में व्यक्त हो सकता है तो एक बार एस में से हम अल्फा के को हटा दें तो शेष समुच्चयों का जो शेष अवयवों का जो समुच्चय है, शेष वेक्टर्स का जो समुच्चय एस वन होगा वो भी वी को जनरेट कर देगा। अब ये वाला सेट अगर एल आई है तो ये आधार बन जाएगा, और एल आई नहीं है तो पुनः हम उस थ्योरम की मदद से एक ऐसा वेक्टर अल्फा आई ढूंढ लेंगे जो कि अपने पूर्ववर्ती सदिशों के एल सी ग्रुप में व्यक्त हो जाएगा। फिर इसको अपन हटा देंगे एस में से अल्फा के के साथ अल्फा आई को भी, तो एस टू वो भी जनरेट करेगा वी को। फिर अपन इसी प्रोसेस को दोहराते रहेंगे। अगर ये एस टू भी एल आई हुआ तो आधार बन जाएगा, नहीं होगा तो फिर हम एक वेक्टर हटा देंगे। तो इस तरह से हम हटाते हटाते आखिर में एक ऐसे अशून्य अवयव वाले समुच्चय हमको मिल जाएगा। और हम जानते हैं कि सिंगलटन सेट जो सबसेट होता है वो हमेशा एल आई होता है, तो वो स्वतः ही वी का आधार बन जाएगा। तो हम देखते हैं कि यदि कोई वेक्टर स्पेस फाइनाइट डायमेंशनल है तो उसका एक फाइनाइट Basis जरूर विद्यमान होगा। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है, क्योंकि हम जानते हैं कि एक फाइनाइट डायमेंशनल वेक्टर स्पेस के कई आधार हो सकते हैं, तो ये प्रॉपर्टी कहती है कि आप उनमें से कोई भी दो आधार अगर लेंगे तो उनमें अवयवों की संख्या सेम आएगी, यानी every basis of a finite dimensional vector space has same number of vectors या एलिमेंट्स। तो हम इसको प्रूव करने के लिए मान लेते हैं कि वेक्टर स्पेस वी एफ जो कि फाइनाइट डायमेंशनल है उसके दो आधार हैं हमारे पास। एक तो एस वन है जिसमें alpha one to alpha m, m vectors ले लिए, और एक दूसरा आधार लिया एस टू, इसमें beta one to beta n, n vectors ले लिए। अब ये दो आधार लिए जिनमें नंबर ऑफ वेक्टर्स अलग-अलग हैं। हम प्रूव करेंगे कि एक्चुअली ये संख्या सेम आए, m इक्वल टू एन हमको सिद्ध करना होगा यहाँ।
तो हम जानते हैं कि क्योंकि ये दोनों आधार हैं वी के, तो ये दोनों वी को जनरेट करेंगे, है ना, और दोनों एल आई भी होंगे, तभी तो आधार बनेंगे ये। कहते हैं कि एस वन जो है वो वी को जनरेट करता है और एस टू है क्योंकि वो भी आधार है, तो उस, ये दोनों आधार सबसेट ही होते हैं वेक्टर स्पेस के, तो एस टू क्योंकि सबसेट होगा वेक्टर स्पेस का, तो बीटाज जो है उनमें से बीटा वन मान लो, वो वेक्टर स्पेस वी का विद्यमान होगा, विद्यमान होगा। तो beta one is a vector of V and V is generated by S one, therefore beta one can be written as L C of alphas, है ना, क्योंकि एस वन जनक है, तो वी का कोई भी वेक्टर आप लें बीटा वन, वो एस वन के अवयव यानी अल्फाज के एल सी के रूप में लिखा जा सकता है। तो अगर अपन एक समुच्चय बनाएँ जिसमें बीटा वन लें और एस वन लें, तो ये एल डी हो जाएगा। क्यों हो जाएगा एल डी? क्योंकि beta one can be written as L C of remaining vectors, तो ये तो एल डी होने की प्रॉपर्टी होती है। इसका मतलब कि एस थ्री में जो एलिमेंट अल्फा आई जो है वो बीटा अवयव जो है उससे अलग होगा। तो अब अगर अपन उसमें से अल्फा आई को हटा दें तो नया समुच्चय एस फोर बनेगा, ये भी वी का जनक होगा। अब ये वी का जनक है और बीटा टू we का एक और एलिमेंट है, तो हम देखते हैं कि beta two can be written as L C of S four. तो हमने एस फाइव एक नया बना लिया, उसमें बीटा टू डाल दिया, बीटा टू डालते ही एल डी हो जाएगा, एल डी निकालने फिर एक अल्फा हटा देंगे हम। तो ये प्रक्रिया हम जब हटाएँगे, अल्फा को हटाने की और बीटा को डालने की, ये कब तक चलेगी? ये तब तक चलेगी जब तक जितने अल्फाज जा रहे हैं उतने ही बीटाज अंदर आ रहे हैं। तो हम देखते हैं कि ना तो एम एन से छोटा है ना एम एन से बड़ा है, एक्चुअली एम और एन दोनों इक्वल हैं। उसी अवस्था में ये आधार बन पाते हैं वेक्टर स्पेस के। तो any two basis of a finite dimensional vector space will have same number of elements या सेम नंबर ऑफ वेक्टर्स। तो ये आपको आज मैंने कुछ प्रॉपर्टीज़ और Basis की डेफिनेशन समझाई है। आप इनको अब फेयर करके बिना देखे अपनी कॉपीज़ में प्रूव करिए। नेक्स्ट लेक्चर में हम dimension of a vector space बताएँगे आपको। Thank you.